नमस्कार, मैं विनोद वैष्णव और आप सभी देख रहे हैं NEWS21TV एवं पॉजिटिव न्यूज। दोस्तों, पूरे प्रदेश और देश में लोकसभा चुनाव सर पर हैं। इसी संदर्भ में हम पहुंचे हैं होडल विधानसभा क्षेत्र के भाजपा के विधायक हैं, लोकप्रिय विधायक हैं और मैं कहूं कि बहादुर और संघर्षशील विधायक हैं जगदीश नायर। क्यों हैं वो आपने बखूबी पिछले चार वर्ष में देखा, लेकिन अब तीसरी बार लोकसभा के उम्मीदवार बनाए गए हैं केंद्रीय मंत्री कृष्णपाल गुर्जर। सर, तीसरी बार बनाएंगे, उस पर कोई खास प्रतिक्रिया आपकी?
माननीय कृष्णपाल गुर्जर जी हमारे जनप्रिय नेता हैं और लोकसभा क्षेत्र के कार्यकर्ताओं की दिल की धड़कन है। कृष्णपाल गुर्जर जी के कार्यशैली को देख के हमारी पार्टी भारतीय जनता पार्टी ने उन्हें पुनः तीसरी बार कैंडिडेट बनाए जाने पर मैं बहुत बहुत बधाई देता हूं, पार्टी को धन्यवाद करता हूं और माननीय कृष्णपाल जी को बहुत बहुत ढेर सारी शुभकामनाएं देता हूं और उम्मीद करता हूं कि होडल विधानसभा क्षेत्र से पहले से रिकॉर्ड मतों से जीतकर उनको भेजने का काम करेंगे और अब की बार उनकी ऐतिहासिक जीत होगी। हमारा नारा है दस लाख पार का और मुझे लगता है कि कोई आदमी उनकी टक्कर में अभी दिखाई नहीं दे रहा। कांग्रेस तो अभी फैसला भी नहीं ले पाई है, इसलिए माननीय कृष्णपाल जी को मैं ढेर सारी शुभकामनाएं देता हूं और एक अच्छे नेता के रूप में उन्होंने यह काम किया है। भाई
मंत्री जी, आपसे एक सवाल है। देखिए, प्रदेश अध्यक्ष आपके अपोजिशन में इस समय हैं, कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष हैं उदयभान जी, पूर्व में विधायक रहे हैं। हमेशा दो लोगों में चुनाव होता आया है, राजनीतिक पार्टियां अलग रह जाती हैं चुनाव के समय पर, क्योंकि सिर्फ उदयभान वर्सेस जगदीश नायर, जगदीश नायर वर्सेस उदयभान चुनाव होता है। अभी हाल ही में आपने, अ, बहुत सारे चुनाव यहाँ पर गए भी हैं, लेकिन कांग्रेस का कोई प्रतिनिधि चुन करके नहीं आया। एक सवाल। दूसरा, लोकसभा चुनाव सर पर हैं, प्रदेश अध्यक्ष कांग्रेस के हैं, वो अभी तक टिकटों को संगठन की तो छोड़ दीजिए, लोकसभा के उम्मीदवारों की भी घोषणा हरियाणा में नहीं करवा पाए हैं अभी तक। किस नजरिए से देखते हैं उनके कार्यकाल को वापस?
मैं तो एक बहुत कमजोर पार्टी के रूप में कांग्रेस को देख रहा हूं। आज यहाँ प्रदेश अध्यक्ष हैं माननीय उदयभान जी। मैं तो कहूँ कि पार्टी को इनको पार्टी कांग्रेस पार्टी का टिकट ही नहीं दे देना चाहिए, क्योंकि आज की डेट में ताकतवर ताकतवर नेता है पार्टी के, पता भी लगे पार्टी का प्रदर्शन कैसा होगा, कैसा क्या होगा।
जी। जी।
आज ये अपना संगठन भी खड़ा नहीं कर पाए, इसलिए लगता नहीं है कि कांग्रेस अभी अपने कैंडिडेटों का जल्दी चयन कर ले। कांग्रेस सस्पंजस में है, कांग्रेस की टिकट लेने के लिए कोई तैयार नहीं है, क्योंकि जिस पार्टी का कार्यकर्ता डूब जाता है वो पार्टी डूब जाया करती है। कांग्रेस डूबने के कगार पर है और ये चुनाव निश्चित तौर पर कांग्रेस को सुपड़ा साफ करेगा।
मतलब आप ये चाहते हैं कि विधानसभा का चुनाव न लड़के लोकसभा का चुनाव लड़ा दिया जाए उदयभान जी को तो ज़्यादा बेहतर है?
नहीं, वह मैं तो स्वाभाविक ये कहना चाहूँगा कि वो अगर बड़े नेता के रूप में उनका ज़्यादा जनाधार है तो वो अब लोकसभा में भी आजमा ले और लोकसभा में निश्चित हार होगी उनकी।
उसके बाद फिर विधानसभा में हमारी और उनकी टक्कर बहुत दिन से चल रही है। मैं नहीं कहता, जनता कहती है। आपने भी क्वेश्चन किया कि भाई आपका और उनका मुकाबला चलता वर्सेस चलता रहता है।
वर्ष जी।
ये
उनसे भी कई बार हमने ये सवाल किया तो उन्होंने कहा बिल्कुल निश्चित है, लेकिन पार्टियाँ अपनी जगह होती हैं।
ये मेरा भी मानना है कि मेरा और उदयभान जी का संघर्ष बहुत दिन से चल रहा है, लेकिन पार्टी का आशीर्वाद बड़ा आशीर्वाद होता है। मैं आज बड़ी पार्टी का आशीर्वाद लेके बैठा हूँ। मुझे कॉन्फिडेंस है कि मैं माननीय उदयभान जी के सामने लड़ने में सक्षम था, हूँ, रहूँगा।
अच्छा सर, एक सवाल और है कि ऐसी कई बार चर्चा है कि हरियाणा में दो सीएम इस समय काम कर रहे हैं, एक पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर और जो वर्तमान में नए नवनियुक्त सीएम हैं नायब सिंह सैनी। आप क्या कहना चाहेंगे इस बात पर?
नहीं, देखो, अभी आदरणीय नायब सिंह सैनी जी जो मुख्यमंत्री बने हैं, नए व्यक्ति हैं और वैसे तो अनुभव से भरे पड़े हैं, राजनीतिक अनुभव उनका बहुत बड़ा है, मधुर हैं, मिलनसार हैं, अच्छे व्यक्ति हैं, लेकिन मुख्यमंत्री की कुर्सी पर पहली बार बैठे हैं तो उसके अनुभव लेने के लिए माननीय मनोहर लाल जी अगर कोई अनुभव दे रहे हैं तो ये कोई गलत बात नहीं है। मुख्यमंत्री तो प्रदेश का एक ही है, लेकिन हम जो बीजेपी के कार्यकर्ता हैं माननीय मनोहर लाल जी को सुपर सीएम इसलिए मानते हैं कि उन्होंने 10 साल, साढ़े नौ साल रहने के बाद भी अपनी छवि पर दाग नहीं लगने दिया। ईमानदार सीएम प्रसिद्ध हुए, ईमानदार छवि लेकर आज वो हरियाणा में एक अच्छे नेता के रूप में उभर के आएँगे और केंद्र में, सेंटर में मंत्री बन के हरियाणा का नाम रोशन करेंगे।
मंत्री जी, अब एक सवाल ये है कि विपक्ष ये कहती है कि भाजपा के पास धर्म और जाति के नाम पर वोट मांगने के अलावा विकास कार्यों को लेकर के गिनवाने के लिए कुछ भी नहीं है। अगर आपसे ये सवाल कर लिया जाए कि होडल में अगर आप वोट मांगेंगे लोकसभा के लिए तो धर्म और जाति के आधार पर या विकास के नाम पर?
पत्रकार जी, आप भली भांति जानते हो, आप भी यहीं के नागरिक हो, फरीदाबाद के और पलवल के। आज पहला फरीदाबाद देखिए कांग्रेस के समय का, और आज का फरीदाबाद देखिए, चमाचम जो फरीदाबाद आज दिखाई देता है, लोकसभा फरीदाबाद दिखाई देता है।
लोकसभा
मैं ज़्यादा नहीं, मैं पलवल की बात करना चाहूँगा। पलवल का आप देखिए, एलिवेटेड पुल बनने के बाद और पलवल की जो रात को रोशनी होती है, आप बॉम्बे चले जाओ, बॉम्बे में भी इतना नज़ारा नहीं दिखाई देगा। आप दिल्ली जाओगे, ऐसा लगता है जैसे दिल्ली में घूम रहे हो हम। पहले पलवल में कांग्रेस का समय का जो पलवल था, घंटों घंटों जाम में फंसे रहते थे, ना कोई बिजली व्यवस्था थी, ना कोई सड़क व्यवस्था थी, ना कोई पानी के इंतजाम थे, लोग तरसते थे इन चीज़ों के लिए। आज हमारी सरकार ने, भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने पलवल का विकास करने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ी है। सारी सड़कें दुरुस्त कर दी, एलिवेटेड पुल बना के पलवल का एक चमाचम नज़ारा बना के दे दिया, हॉस्पिटल पलवल का बना के दे दिया, हाँ, कॉलेज वहाँ का बना के दे दिया, विश्वकर्मा यूनिवर्सिटी वहाँ बना के दे दी, मेडिकल कॉलेज वहाँ बना के दे दिया। और जहाँ मैं बात करूँ होडल की तो मैं दावे के साथ कहता हूँ, कांग्रेस के नहीं सारी पार्टियों के लोग बैठ के एक डिबेट कर लें। होडल में जितना विकास कर रहे हैं माननीय मनोहर लाल जी और माननीय नायब जी के समय में हो रहा है, उतना कभी नहीं हुआ। आप यमुना नदी का पुल जाके देखिए, 210 करोड़ रुपए की लागत से बन रहा है हसनपुर का। आप हसनपुर का हॉस्पिटल देखिए, तेरह करोड़ रुपए की लागत से बन रहा है। रेस्ट हाउस देखिए, छह करोड़ की लागत से बना। बस स्टैंड देखिए, आठ करोड़ की लागत से बना। वहाँ की तहसील बनी पाँच करोड़ रुपए की लागत से। होडल का हॉस्पिटल देखिए, होडल के हॉस्पिटल को हमने पंद्रह पंद्रह करोड़ की आसपास ग्रांट से बनाया और बहुत सुंदर हॉस्पिटल बनाया। आज कॉलेज देखिए होडल का, कॉलेज को तेरह चौदह करोड़ रुपए में बना के जनता को लोगों को सुपुर्द किया।
मंत्री लगभग लागत कितने लागत के काम होंगे होंगे होडल में सिर्फ़?
मेरे विधानसभा क्षेत्र में हजारों करोड़ रुपए की लागत के कार्य चल रहे हैं। सड़कें सारी दुरुस्त कर रहे हैं, चौड़ी बना रहे हैं, अठारह फुट की सड़कें बना रहे हैं। लोग सोच भी नहीं सकते थे कि सड़कें कभी चौड़ी भी होंगी। हम सारी पुरानी सड़कों को तोड़ के नई और चौड़ी सड़कें बना के दे रहे हैं।
एक सवाल और है, आपकी कूटनीति के हैं या रणनीति के हैं, जो लोग आपके पक्षधर नहीं थे किसी समय पर, जैसे नगर परिषद के चेयरमैन, उन्होंने एक अब पीछे मोदी जी के कार्यक्रम में उन्होंने भरी सभा में कहा था कि मैं जगदीश नायर जी के साथ हूँ, डेवलपमेंट के लिए, विकास के लिए हम एक साथ काम करेंगे। तो ये आपकी रणनीति है कि किस तरीके से जो विपक्ष के जो लोग होते हैं या जो आपके खिलाफ किसी समय किसी मनभेद के कारण, मतभेद के कारण दूर होते हैं, वो आपके साथ समय पर आ जाते हैं?
नहीं, किसी भी नेता को पहले अपने स्वार्थ बाद में देखने चाहिए, पहले जनता के स्वार्थ देखने चाहिए। जनता का नुकसान हो रहा था, चेयरमैन अलग था, मैं अलग था, और उससे होडल का विकास रुक रहा था, क्योंकि चेयरमैन अलग होने की वजह से होडल का विकास रुक रहा था, ग्रांटें बंद हो रही थी। आज मेरे मेरे साथ जुड़ने के बाद शीशपाल जी जो चेयरमैन है नगर परिषद के, मेरे साथ जुड़ने के बाद उनको 24 करोड़ सत्तानवे लाख रुपया तो मैंने अभी एक डलवाया इसी पिछले सप्ताह में।
जी।
और होडल के विकास के लिए हमने पहले भी बहुत पैसा दिया, सती माता सरोवर का उद्धार किया, सड़कें देखिए चौड़ी चौड़ी बना रहे हैं, चंडीगढ़ जैसे रोड आपको दिखाई देंगे, जगजीवन चौक से जीटी रोड वाली सड़क देखिए, जीटी रोड से रेलवे गौड़ता फाटक वाली सड़क देखिए, और अंदर जो पानी निकासी का हमने इंतजाम किया है, शहर खचाखच पानी से भरा रहता था, अब जो 24 करोड़ रुपया दिया है, आने वाले टाइम में होडल में कहीं आपको पानी दिखाई नहीं देगा। अगली बरसात से पहले हम पानी की निकासी इतनी सुंदर कर देंगे, होडल की सारी सड़कें दुरुस्त कर देंगे, कॉलोनियों की सड़कें दुरुस्त कर देंगे। होडल के विकास के लिए माननीय मनोहर लाल जी ने मुझे स्पेशल अभी पच्चीस करोड़ चौबीस करोड़ सत्तानवे लाख रुपया दिया और फिर मेरे से कह दिया कि आपको जितने पैसे की जरूरत है एस्टीमेट बना के ले आइए, पैसा ले जाइए। तो शीशपाल जी के जुड़ने से पार्टी को फायदा भी हुआ है और मैं दिल से काम करता हूँ किसी के साथ। मेरे, मैं राजनीतिक द्वेष भावना नहीं रखा करता, मैं जनता के लिए समर्पित रहता हूँ। अगर जिसमें जनता का भला है, शीशपाल जी और मेरे एक होने से जनता का भला है तो मैं अपनी सारी लड़ाई बंद करके उनका साथ दूँगा। मेरी उनसे कोई लड़ाई नहीं और होडल के विकास के लिए हम सब एक हैं।
कहीं ऐसा नहीं कि चुनावी माहौल है इसलिए अपने पक्ष में कर लिया लोगों को।
नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। मेरा चुनाव बाद में, चुनाव का स्वार्थ बाद में होता है। पहले हम जनता के काम करना चाहते हैं। जनता चारों तरफ़ से आवाज़ लगा रही थी कि भाई तुम दोनों एक हो जाओ और अच्छा परिचय दो, समझदारी का परिचय दो। मैंने समझदारी का परिचय देते हुए उन्हें साथ लिया, साथ लेके आज होटल का विकास कार्य चल रहा है। होटल में पाँच करोड़ रुपए की पाइपलाइन डाली, डालने का काम अभी हमने शुरू किया और बड़ी बड़ी योजनाओं पर काम चल रहे हैं। एसटीपी बनाई जा रही है छः करोड़ रुपए की यहाँ इसमें बेड़े के अंदर बस स्टैंड भी बनने जा रहा है होटल का, आपकी पार्क भी बनने जा रहा है। ये मंजूरियाँ आ चुकी हैं सरकार की।
मंत्री जी एक सवाल और अंत में आपसे, कई बार ऐसी समस्याएँ बन जाती हैं जैसे जैसे कि आपने ये कहा कि आपने विकास कार्य बहुत सारे कराए, लेकिन भ्रष्टाचार की बात विपक्ष करती है कि भ्रष्टाचार बहुत ज़्यादा पूरे हरियाणा में हुआ।
अरे पंखा चला ले यार।
या मैं एक दूसरा सवाल साथ में ये जोड़ देता हूँ कि परिवर्तन हुआ। तीसरी चीज़ एक और है कि मंत्री बनते बनते जगदीश नायर फिर तीसरी बार रह गए, इस पर आप क्या कहेंगे?
मेरे लिए जो भी होता है वो अच्छा होता है। मैं पहले मैं पहले आपने दो क्वेश्चन किए हैं कि आप मंत्री बनने से रह गए।
नाम आपका चल रहा था बहुत जोर शोर से, फिर लास्ट मोमेंट निकाल दिया गया। जी।
आपने कहा भ्रष्टाचार की दूसरी पार्टियाँ आरोप लगाती हैं कि भाई भ्रष्टाचार इस पार्टी में हो रहा और देश प्रदेश में परिवर्तन हुआ।
तीसरा परिवर्तन प्रदेश में हुआ।
मैं पहले सवाल का जवाब देता हूँ भ्रष्टाचार वाला आपने जो किया, वही प्रदेश में भ्रष्टाचार हुआ है। कांग्रेस के समय में रोज खबरें छपती थी कि आज फला मंत्री ने इतने पैसे ले लिए, भ्रष्टाचार में उसका नाम आ गया। मैं नाम गिनाऊं तो घना ही टाइम लग जाएगा। अखबारों में खबर ही सिर्फ़ भ्रष्टाचार की होती थी और छोटा छोटा हो गया था, नौकरियाँ बिकने लगी थी।
जी जी।
आज दफ्तरों में काम बाबू पैसे लेकर किया करते थे। आज हमने, हमारी सरकार ने अंकुश लगाया है, कितने अफसरों को जेल में भेजा है। मैं मानता हूँ गलत नीयत के लोग धीरे धीरे उनकी नीयत सुधरेगी, उसे सुधारने में हमारी पार्टी लगी हुई है। अच्छे, अच्छा वातावरण बनाने में समय लगता है। मानता हूँ छोटी मोटी घटनाएँ भ्रष्टाचार की होती है, लेकिन प्रधान जी आइए।
जी।
छोटी मोटी घटनाएँ भ्रष्टाचार की होती हैं, लेकिन उनको तुरंत काबू भी किया जाता है, उनको पकड़ा भी जाता है। आज माननीय मनोहर लाल जी ने प्रदेश में भ्रष्टाचार को खत्म करने के लिए बहुत ढेर सारे प्रोग्राम चलाए। आज भी कई एच अफसर जेल काट रहे हैं, आई अफसर जेल काट रहे हैं। कांग्रेस के समय में तो मंत्री और उनके सीएम खुद भ्रष्टाचार में लिप्त थे। आज मैं कहता हूँ बीजेपी के समय में भ्रष्टाचार में बहुत बड़ी गिरावट आई है। दूसरा सवाल आपने परिवर्तन का किया था। प्रदेश में नहीं, देश में परिवर्तन आया, विकास का परिवर्तन आया, एक सामाजिक परिवर्तन भी आया है, एक सामाजिक भावनाएँ भी लोगों की अच्छी सुधरी है। जैसे राम मंदिर बना के हमारे जो है ना भावनाओं पर फ़र्क पड़ा है, संस्कृति में फ़र्क पड़ा है। दूसरा, विकास में हमारे देश को अग्रणी देश उसमें गिनती में लाने का माननीय मोदी साहब ने काम किया है। तीसरा, आप जवाब सवाल कर रहे थे कि भाई आप मंत्री बनते बनते क्यों रह गए? मेरे साथ जो होता है वो अच्छा होता है, इससे भी अच्छा होगा आगे आने वाले समय में कि मुझे अपने ऊपर अपने काम पर कॉन्फिडेंस विश्वास है।
चलिए, अब होडल विधानसभा में मुख्यमंत्री आ रहे हैं क्या, और किस समय आएंगे, कुछ अपील करना चाहेंगे?
माननीय मुख्यमंत्री महोदय जी होडल विधानसभा में छः तारीख को, छः अप्रैल को, और हमारा जो एमवीएन यूनिवर्सिटी है उसके बराबर एक ग्राउंड है औरंगाबाद में, वहाँ सुबह दस बजे पधार रहे हैं और हम उनका अभिनंदन करेंगे, स्वागत करेंगे। विकास संकल्प रैली को लेकर वो प्रदेश का भ्रमण कर रहे हैं। मेरे यहाँ होडल विधानसभा में भी छः तारीख को छः अप्रैल और समय दस बजे विलेज औरंगाबाद एमवीएन यूनिवर्सिटी के निकट पधार रहे हैं।